नमस्कार जयभीम दोस्तों, कैसे हो? I hope आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुकर वेज पुलाव। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि कुकर में मैंने वेज पुलाव बनाया है और इसमें सारे वेजिटेबल हमने डाले हैं और बहुत अलग-अलग वो वेजिटेबल दिख रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे। और बहुत जल्दी हमारा 10 मिनट में बनकर रेडी हो गया है। और ये जो चावल है ये हमारे पुलाव के चावल नहीं है, हम लोग जो घर में जो हम लोग डेली बनाते हैं वही चावल का हमने पुलावा बनाया है। और ये देखो दोस्तों बनकर रेडी हो चुका है, प्लेट मैंने लगा दी है। आप बस जल्दी से आ जाइए और टेस्ट करिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं, ये मैंने एक कटोरी चावल ले लिया है और आल, एक आलू है जो मैंने लंबी लंबी काट ली है, एक कटोरी मटर है, एक टमाटर और हमारी गोभी है, साथ में हमारा जीरा है और हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, 8-10 लहसुन की कली है, अदरक भी मैंने लंबा काट लिया है और साथ में मेरी हरी मिर्ची भी लंबी कटी हुई है और गाजर और मूली ये भी लंबे कटे हुए आप देख पा रहे होंगे, और प्याज भी मेरे लंबे ही कटे हुए हैं। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें मैंने लंबी लंबी काट ली है और बहुत अच्छी दिख भी रही है और टेस्टी बनने भी वाली है। तो सबसे पहले तो हमने कुकर रख दिया है गैस पे और इसमें हमने डाल दिया है 2 चम्मच तेल। दोस्तों तेल की मात्रा अगर हम लोग थोड़ा सा अगर ज़्यादा डालते हैं तो हमारा पुलावा जो बनने वाला है वो बहुत खिला खिला बनेगा, चिपकने वाला नहीं है, इसलिए हमें तेल की मात्रा थोड़ी ज़्यादा डालना है। तो हमारा तेल गर्म हो रहा है तब तक के हम लोग ने जो चावल वगैरह है और जो हमने सब्जी काटी हुई है, जितने भी हमारे वेजिटेबल कटे हुए हैं, इसमें हम लोग जैसे गोभी वगैरह, आलू है, मटर है और ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें डाल देंगे। गाजर, मूली, हमारी सारी चीज़ें हम लोग इसमें मिक्स करके अच्छे से 2 पानी से हम लोग इसको धुल लेंगे, क्योंकि हम लोग बहुत अच्छे वेजिटेबल वैसे हम लोग पूरे धुल कर ही रखते हैं, लेकिन फिर भी जब हम लोग जब भी बनाते हैं तो हम लोग धुल कर ही बनाते हैं, क्योंकि मन नहीं करता है कि बिना धुले हम लोग बनाए। तो ये मैंने सारे वेजिटेबल इसमें डाल दिए है पानी में और बहुत अच्छे से इसको मैं धुल लूँगी और धुल कर इसे छान छनने के लिए रख दूँगी, पूरा पानी छान लूँगी। और उसके बाद में हमारा तेल भी हो चुका है गरम और अब हम लोग डालेंगे इसमें जीरा। जीरे का हम लोग थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि जीरे का तड़का अगर ज़्यादा रहता है तो बहुत अच्छा लगता है। साथ में मेरे लंबे हुए जो प्याज है कटे हुए वो मैंने डाल दिए हैं और उसके बाद में फिर हम लोग डालते हैं अपनी हरी मिर्ची। दोस्तों ये हरी मिर्ची नहीं, लहसुन की कलियाँ हम लोग डालेंगे क्योंकि ये पकने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, तो हम लोग लहसुन की कलियाँ डाल दी है। साथ में हमारी लंबी हरी मिर्ची है जो मैंने बीच में से काट ली है और काटने के बाद में फिर हमें, नहीं तो अगर हम लोग वैसे ही डालेंगे तो वो चटकने लग जाती है, उछलने का डर रहता है। साथ में जो हमने अदरक जो लंबा लंबा काटा था वो अदरक भी मैंने इसमें डाल दिया और अच्छे से हमें लाल होते तक इसे भून लेना है, क्योंकि हमारी मिर्ची, प्याज, अदरक, लहसुन एक साथ में सारे अच्छे से भून चुके हैं दोस्तों। ये आप देख पा रहे होंगे कि बहुत अच्छे से हमारे लाल हो चुके हैं। और उसके बाद में अब हम लोग डालेंगे जो हमारा एक टमाटर कटा हुआ था, तो मैं एक टमाटर इसमें डाल देती हूँ और उस इसे भी थोड़ी देर के लिए हम लोग पकने देंगे, क्योंकि अगर जब तक कि टमाटर नहीं गलेगा तो फिर वो टेस्ट नहीं बन पाएगा। और फिर हम डालेंगे ये जो टमाटर ए, मटर हमारे जो कटे हुए हैं, मटर जो है हमारे मटर डाल दिए हमने और इसे भी हम थोड़ा पकने देंगे। और नमक हमने जो लिया था वो हम डाल देंगे, साथ में हमारा हल्दी पाउडर है और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और बहुत अच्छे से ये मसाला तैयार हो जाएगा दोस्तों। और इसमें हमने कोई तेज़पत्ता भी नहीं डाला और कोई खड़े मसाले भी नहीं डाले हैं। हमारे सिंपल मसालों की सिंपल रेसिपी है और हमारे सिंपल ही चावल भी है दोस्तों। बहुत अच्छे से ये पुलावा बनने वाला है। तो ये हमने सारे जो जितना भी हमने धुल कर रखा था ये सारा हमने इसमें डाल दिया और बहुत अच्छे से इसे हमें मिक्स कर देना है, क्योंकि मिक्स बहुत अच्छे से करना है। अगर ये मिक्स नहीं हो पाएगा तो कहीं-कहीं वो ऊपर अगर रह जाएगा तो फिर वो बाद में हम लोग अच्छे से मिक्स नहीं कर पाएंगे, इसलिए हमें इसे पहले ही अच्छे से पूरे वेजिटेबल और चावल मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद में इसमें हमें डालना है एक कटोरी पानी, एक कटोरी या फिर जैसे एक गिलास पानी भी डाल सकते हैं, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, लेकिन एक ही गिलास पानी डालना है। और उसके बाद में हमें कुकर का ढक्कन बंद करके तीन सीटी लगाना है मीडियम आंच पर। तो ये हमारी तीन सीटी लग के कंप्लीट हो चुकी है और आप देख पा रहे होंगे कि कितना अच्छा पुलाव दिख रहा है दोस्तों। और इसमें धनिया पत्ती डाल दी है तो ये तो बहुत सुंदर दिख रहा है, एकदम खाने का मन कर रहा है दोस्तों। और बहुत अच्छा दिख भी रहा है और अच्छा ऐसे खिला खिला लग रहा है और बहुत टेस्टी लग रहा है दोस्तों। ऐसा लग रहा है कि बस अभी मुंह में आ जाए। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा पूरा कुकर पुलावा बनकर रेडी हो चुका है। आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you. जयभीम।